आज सुबह से सफाई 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 चल रही है और पूरा आज मिला घर लाइटेड लग रहा है आपको लग रहा है क्योंकि आज निकाल देखिए फ्रेम से आजो मैं जा अभी मैं जा रही हूं चुरा का भूजा भूने और आलू के आज का पोखोड़ा जितना हो सके पानी पीजे है जितना हो सके अपे नेट वेट सब लोग गया देखें बारिश ही नहीं और ये थूप हो गया आप पर कोई दुश्मनी है आपको हमसे कुपीडवीडवीडू देख रहा हूं इस गहल में ना पिया ही एक बच्चा है कुपीडवीडवीडू वेर आर यू में पास इसका पाउच बेठा एमजी रोट से खरी देख यह क्या अन्शु के लिए चूड़ा का भूजा गुल्डू के लिए और कोल्डी के लिए बहुत गंदी बास चूड़ा का भूजा और आलू-प्याच का पकोड़ी बना रही हूं अन्शु बला मैं चूड़ा का अन्शु बला मैं चूड़ा का भूजा खाना पकोड़ी ऐसा डायट मुझे कभी-कभी उन्दा शॉक लग जाता है जटका लग जाता है जाता हूं तो बार खाकी हूं अन्शु बलाई एक सुबह में और एक रात में हाँ अगर मैं स्मॉर्णिंग में ओच ची सब खाली त अन्च, व्धूर्णिंग पति रहे हैं तो मैं आ प्रेक्ष गता हुं मैं 3 बार खाता हूं तो मैं सिखा हूं कि मैं 2 भार खाता हूं म्युक्त्अ जिस दिन में वर्णिंग मेंapor और समॉट या सब खालेटी हो तो मैं उस दिन दिन भी खालेटी हूं और पाणी हो जाता है उस खाने के बाद तो उस टाइम पर तीन बार फाद हो देस से दो बाद यहां पैसे त्रिंस भी होते हैं बहुत सारे लाइस्टाइल में मिलता है तो अभी मम्मा बना रही है क्या बना रही हो आलू प्यास का पकोड़ा बना लिए मम्मा मैं आज कोल्डी के हाया मास्क लगाना है जारे एक मिन यह तूम आजो मैं ब्लॉग में नहीं हूं मैं बताने आई रात में चोले बना रही हूं और कचोड़ी वाला बहतुरे बना रही है बीच में आजो मैं जा रही हूं थी भाई मैं खुवार मुझे कितना काम होगा मम्मा कोई सफाई कर और मुझे ना खीचे उसमें इंपॉसिबल यह हर मां का हक है हाँ तो मैं क्या बूल कि हाँ बीच में मुझे छोले छोले खाते ही मुझे वॉमेटिंग जैसा होना इतना मम्मा छोले बनाती थी मत बूछिये अब चलो कभी घभी कभी बन जाता है छोले टो ठीक है नहीं तो बीच में मम्मा को छोले का चसका लगया था जोब देखो तो छोले चोले जैसे चना है यह था पेस वेज़िए कि मुझे कैसा फिरिंग होता था उस समय अब अब ऑब भी नहीं फैले तो आल्टर्वी बन जात आपर हो जाता अभी मम्मा मिंट टू या थ्री टाम स्वीक में मन्ध में मन्ध में दू यह मिड़ा जोया खर रही हो फॉर्श्टिस्टिकेशन कि इसमें गंडी हैं पूरे तीन महिने के बाद में अपना फेबरिट खाना बना रही हूं इन लोगों का फेबरिट खाना बना झो ठीड कहें मैं अपना खाना ग्यासा चना बना लूह का नटे बना दो स किसे मैं मैं सोया हुपी बनाती हुशन कभी दो लेकि इंप फेबरिये ये बना लिए छोले लिए चना लिये बना हिए वग्षटी को सि चाना लियूंत semua आजना खड़ाहम्हुस्थ रेहाम लिग्सददद गटीदध मनमा क्लाती है कि तिना भी नजानी वालू प्याज का पको रहा है भूल गई मुझे क्या मूला है हां नहीं हां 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 मैं बोल नहीं थी लोखी ममा पते क्यों नी खाती है मंजु बुआ नानी तिमर्चेसे मंजु बुआ नानी इतना न ममा को छोले खिलाई इतना ममा को लौकी खिलाई कि ममा लौकी खाना भूल गई तो लौकी ममा का छुड़वाने का क्रेडिट जाता है मंजु बुआ नानी को आस भी कभी बहू थी ये है मेरा बालखनी इतनी खुशी जो मुझे मिली है ना ये देखिए एक भी कबूत्तर अब आपको नहीं दिखेगा सारे कबूत्तर जो है ना बाग गए नहीं दिखला सकता है अभी तुम बैक में नहीं दो सारा फ्लावर पॉट सब कुछ हटा चुकी हूं सिर्फेक ये एलोवेरा इस उम्मीद से कि शायद ये ठीक हो जाए तो ये रखी हूं बाकि सब कुछ हट गया ये मेरे किचिन का ये जो ट्रॉली एक निकल गया है तो उ जब और ये है गोल्डी डिजाइन से पानी पीते हुए एक तुलसी जी मेरी तुलसी जी सूप गई है दो चार दिन में हडी हो जाएंगी ये सारे स्लिपर्स हैं आज मुझे लग रहा है कि मुझे नया जनम मिला है ये डायलोग मेरी नानी का है हाँ आट में और रात में सोई कि थी तो मुझे वीडियो आज तो पब्लिश करना था एसलिए रात में अदिन एडियो वीडियो एडिट नहीं की थी तो मुझे वीडियो आज पबिश्क करना था इसलिए रात में एडीट वेडीट करते करते तीन साढ़े तीन के करीबें वीडियो एडीट करने मतलब खत्म हुआ है मेरा फिर सोई हूं तो साथ चार साढ़े-चार के बीच में नींद आ गई तो जबी वी थी तो अभी उठी हूं 9 O'Clock और अचलिए उठी थी 8.30 लेकिन फ्रेश ओकर के सब कुछ करते करते हाफ है ना तो होनी जाता है तो अभी पानी पीते हैं बहुत दिनों के बाद मुझे हनी मिल गया है तो हनी के साथ पानी पीते हैं चलिए प्वैक झ thiब हो इख उना है स्वाइ नगल आप सब भी साथ पे पानी पीचिये फिनिश खतब थोड़ा मुवाइल पे कर लेती हूँ काम फिर आप लोगों से बात करती हूँ थोड़ा काम कर लेती हूँ पाता है कर मुझे एक message आए इसके अभी मैं इहां पर screenshot लगा दूँगी आपको इस वीडियो में screenshot लगा दूँगी अभी या फिर थोड़ा आगे लेकिना जब कोई बीश जाएगा मुझे ना वैसे लोगों से बहुत allergy है मैं starting में बोलती थी कि भई मेरा एक और YouTube channel है पूरे अगर आप मेरे जैसा simple life जीते हो और अगर आप मेरे जैसा simple life जीते हो तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा है तो मेरे आप चैनल पर आईए बोलती थी ना अभी भी कभी कभी जब बोलती हूँ अपने channel के बारे में second channel के बारे में तो मैं यहीं बोलती हूँ कि मैं बहुत सिंपल लाहिक जीती हूँ और आप मेरे चैनल पर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए ताब आप मेरे चैनल को देखिए नहीं तो मन देखिए मैं सबको पकड़ के लाकर करके जाकर के घरगर जागर के दोर बिल बजा करके तो नहीं लेकर के आती हुटि मेरे चैनल पर आओ ना कुछ लोग है ना मतलब ऐसे होते हैं कि हर ब्लॉगर के हर यूट्यूबर के ब्लॉग में जाएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे जब वो यूट्यूबर चार गाली उनको दे देगा या ब्लॉग कर देगा रिपोर्ट कर देगा कुछ भी कर देगा तब वो क्या करेंगे रहा किसी और यूट्यूबर को टारगेट करते हैं फिर उसके कमेंट बॉक्स में घुस करके फिर बखवास कीरा कच्रा बगते हैं क्योंकि उनकी गंदगी ही कीरा और कच्रा है बगते हैं फिर मेरे जैसे निएक। अगर जिपनी है फोटोप कर देते हैं तो भी अगर वह नहीं मानते हैं तो मझबूरी में पुलिस। पुलिस में जाना पड़ता है। ओकि बहुत ज़्यादा गंध मंचाओगे तुम आपकी जिंदगी में तो कुछ है नहीं अब आप दूसरे के जिन्दगी में गंध मत जाने जाओगे तो कोई कितना tolerate करेगा है न अभी मुझे मैसेज करें है ओ माई गॉड्ड सो बोरिंग सम्थिंग ऐसा ही कुछ मैसेज था सो बहुत बोरिंग आपका यह है क्या बोलते है ब्लॉग है आप तो किसी से फोन पर बात कर लो वही बहुत है आप क्यों फोन ब्लॉग बनाते हो अगर आपको मूवी देखना है ब्लॉग में या फिर बहुत सारे यूट्यूवर ऐसे हैं जो ब्लॉग में डांस करके दिखात नहुक्त है,donc है,this है,that है, तो उनका जाकर के entertainment ढूण रहे हो, तो उनका जाकर के ब्लॉग देखो ना, मेरे ब्लॉग में तो वो सब आपको नहीं मिलने walा है, आप सोच रहे हो, चाथ मसाला मिलेगा जो भी गन्दगी वाले जो होते हैं आपको मेरे ब्लॉग में नहीं मिलेगा क्योंकि मेरी फैमिली वेसे नहीं है हम लोग जो है सोखी व्यूज पारने के लिए और कुछ करने के लिए वो चीप टाइप से नहीं कर सकते तो अगर आपको मेरा ब्लॉग इतना बोड़ें इतना ओमाई गॉड लगता है तो आपको मैं अपने ब्लॉग पे अपने यूट्यूब चैनल पे इन्वाइट की थी यूट्यूबर तो बहुत सारे यूट्यूबर है जो कि डिस्कोड डांस से लेकर के कैबरेट तक करते हैं करके देखो ना उनका करते हैं बहुत सारे हैं आज यहां गई आज वहां गई आज मैं कही Не मेरी जिंदगी जो है मेरे दोनों बच्चों से सुरू होती है मेरे husband से सुरू होती है और वहां पर ही खत्म हो जाती है तो मेरी जिंदिगी जहां पर खत्म होती है मैं तो वही दिख लाओंगी ना आपको आपको तो अगर चाहिए कि वहां गई वहां गई दिन भर भटक रहे रहो तो मेरे ब्लॉग में नहीं मिलेगा और सबसे बड़ी ब तो मैं पहले ही बोलती हूँ जो लोग अभी अभी मुझे जौइन किये और जिन्हें लगता है कि छवी के वीडियो में मसाला मिलने वाला है मुझे छवी के वीडियो में वहां गई यहां गई आरे ज़िन जब जाओंगी कहीं कई मैं वो वीडियो में 100 प्रसेंट अप्लो तो अगर आप सब को लगता है कि मेरे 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 ब्लॉग मेरे में मसाला मिलने वाला तो आप लोको बस कोई मुझे दिकत नहीं है मुझे नहीं चाहिए बातो कि मैं भूखी नहीं हूँ कि आज के अब भी मैं डाली हूं आप भी मेरे 10,000 सब्सक्राइबर होई जाने चाहिए तो मैं बस कुछ भी डाल दूँगी आपको मैं बताती हूँ अपने पती की ये दीज और डैट अपो जैसे करते हुए बस हो गया अंदर जाओ तो कुछ नहीं वो सम नहीं मिलने वाला है मेरे मसाला तो मेरे इसमें नहीं दिमाग खराब हो जाता है आपको थोड़ी में डोर बेल बजा करके मैं तो सिंपल सूर से बोलती हूँ मेरे ब्लॉगिंग चैनल को वही सब्सक्राइब करेंगे या वही देखेंगे जो मेरे जैसे सिंपल लाइफ जीते हैं मैं अपने लाइफ को सिंपल बोलती हूँ मैं बड़ा बोरिंग लाइफ जीती हूँ है न तो मैं बहुत बोरिंग लाइफ जीती हूँ तो जो मेरे जैसा बोरिंग लाइफ जीते है वही मेरे वीडियो को देखेंगे और वही मेरे वीडियो को देखना पसंद करेंगे जो बहुत ज़्यादा हाई ज़्यादा हाई फाई लाइफ जीते हैं और बहुत ज़्यादा हाई फाई उन्हें पसंद है तो फिर वो हाई फाई बापरे भरे परे हैं यार यूट्यूब पे तो एक से एक तिस्मार खान है यूट्यूब चैनल पे ब्लॉगिंगे देखो जा करके उनके ब्लॉग मसाला ही मसाला आपको मिलेगा एक मसाला ढूने जाओंगे पांच मसाला मिलेगा मेरे ब्लॉग में नो मसाला फीका लाइफ तो प्लीज यहां पर मत आया फीका लाइफ फीका ब्लॉग बोरिंग ब्लॉग क्यों देखना है आपको ऐसे लोगों की सोच पर गुछ साथ है मुज़ी है ना बिग बॉस ढूंड रहे हो क्या ब्लॉग में उसको वो गाली दिया उसको वो फाइट किया उसको एक बात को ले करके वो किया पकर यह कर रहा है जाओ बिग बॉस देखो रिपिट टेलिकास्ट या फिर बिग बॉस टाइप के बहुत सारे ब्लॉगर है जिनके ब्लॉग जो हैं बिग बॉस को फेल करने वाले उनका जा करके देखो मेरे गली में कहां आ गया इस गली में आपका कोई गुजारा नहीं इस गली से निकल जाओ आप अभी समझा रहे हूं अगले बार समझाओंगी नहीं अगले बार सीधा रिपोर्ट ब्लॉक उसके उपर ज्यादा कुछ करोगे तो सोचना पर जाएगा मुझे क्या करना है चलिए पानी पी ले हूँ अब देखो अब मैं ब्लॉक में क्या करूँगी मैं ही करूँगी चलिए मैं पानी पी ले हूँ अब चाय पीते हैं चाय पीने के बाद क्या करूँगी मैं खाना पकाता हुआ दिखाऊँगी या फिर कपड़ा फोल्ड करता हुआ दिखाऊँगी है न? बस मेरे भ्लाइव में यही मिलेगा अगर अभी देखने बैठे हो सोचके अभी से कलटी मार दो निकल लो, अभी निकलो मेरे भ्लाइव से मेरा तो लाइफ यह है बोरिंग सा लाइफ बोरिंग सा वीडियो तो लिव इट इग्नोर इट बाई बाई तो लिए भी जा रही हूं चाहती रहे ऐसे लोगों का क्या कर सकते इन लोगों की सोच है नहीं इतनी घटिया है हर जगर यह लोग मूवी ही देखना चाहते हैं आरे मूवी खुद के लाइफ में लाओ मूवी परा मसाला लाओ अपने लाइफ ही है खुद के लाइफ में अगर मसाला नहीं है तो बहुत सारे योट्यूवर भरे परें जिनके लाइफ में बहुत सारा मसाला उनकी लाइफ को देखो मेरा लाइफ बहुत फीका लाइफ सो यहां पर नहीं फटकने का अब हमारे गोल्ड मेंबर वो भी बोरिंग है नियू मेंबर जो मुझे मुझे पसंद करके ज्वाइन कियें वो भी बोरिंग है तो हम लोगों का बोरिंग लोगों का ग्रूप है तो इसमें कहां से एक्टिव मेंबर आ जाते हैं अगर आप लोग एक्टिव मेंबर हूँ में आक्टिम मेमर हूं तो प्लीज जवाइन ना करें, मैं बहुत बोड़ीं हूँ, बहुत बोड़ीं लाइफ चीदि हूँ, तो हमें जवाइन करें के बोड़ींग वाली फिलिंग क्यों लाना है। था मैं इन लोगों के बाद में रह जाती हैं। बतायगाकर मेरे Life का सबसे Best Day अब पूछिए क्यों। गोली को उसके college में Internal जो एक्जामस होते हैं, उसमें उसके marks बहुत, बहुत, बहुत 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 अच्छे आए मेरे अच्छे आएं। भघमाल जी। उसके बाद वह तो हो गया कर मैं तक्रीबन दस तीन के बाद 10 या 12 दीन के बाद पूरा मंदीर को साफ की हूं अपने मंदीर को साफ करने में जो मजा आता है उसको एक्स्प्राइन नहीं कर सकती है मुझे ना हर एक भगवान को साफ करके उनको जो पहनाते है ना कप्रा वगड़ा ऐसे ड्रिस वगड़ा पहनाने में बड़ा मजा आता है तो कल मेरे मंदिर की सफाई हो गई प्लस मेरे जो बाल गोपाल थे ना कृष्ण भागवान का जो चोटा सा रूप होता है बाल गोपाल का तो उनका जो जूला था वो तक्रीबन मुझे लगता है मैं दो साल से सोच रही थी कि उनका जूला मुझे चेंज करना है मुझे उनका जुछाइन जहाती फिए इमची रोड जाती थी मतलों महिने में Katrina यू वह रह시면 में दो-3 जाना हो जाता था लेकिन वह स्कॉन में एक सी भिषूब मिल नहीं कि कि इना कभी जा कर डुप कर जुछा लएक dogs इस miroc कर दे मेरा बहुत अच्छा बहुत अच्छ अच्छ लिए शोटू सा क्यूटू सा ब्लॉग जो है कि यहां पर ही खत्म करती हूं चाही भी बहुत बागी है इतना गपा करूंगी न और शेकंड ब्लॉग जो है आज अपड़ोड करूंगी और यह प्रॉमिस हैं, कोशिस करो, कोशिस करने वाले को कभी हार नहीं होती है, बाबाइ